सो हे गाइस, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो भाई वीडियो स्टार्ट करने से पहले कुछ बताना था मुझे कि मैं अभी इस हफ्ते जो है आउट ऑफ स्टेशन हूँ कल से, तो हो सकता है मेरी वीडियो थोड़ी लेट आए या कम आए, तो आप थोड़ा सा जो है मैनेज कर लीजिएगा। दूसरी बात ये कि मेरा जो सेकंड चैनल है गॉसिप विद सुमन, उसको भी सभी लोग सब्सक्राइब कर लो। उस पर reaction वीडियो ना लाके मेरा कुछ अलग ही मोटिव है, कुछ अलग चीज़ें लाने का, लाइक जैसे स्टोरीज टाइप, अगर किसी के साथ कोई भी रियल घटना ऐसी हुई हो तो वो अपनी स्टोरी शेयर कर सकता है और उस स्टोरी को जो है मैं अपने चैनल के जरिए लोगों तक पहुंचाने का काम करूंगी। जी बात कर लेते हैं झूठी के जहान की। आप लोगों को पता है कि काफ़ी दिन से जुबिन जुबिन की रट लगाई है और पहली बात तो देखिए कोई भी आके इसको बोल के नहीं गया, जुबिन जी खुद आके इसको नहीं बोल के गए कि भाई ऐसे ऐसे मेरे लिए वीडियोस बनाओ या मेरे लिए शॉर्ट क्रिएट करो या मुझे ज़रूरत है ऐसा कुछ भी कि भाई मुझे हाइप मिले, है ना, किसी ने नहीं बोला। इसने अपने मन से जो है वीडियोस बनाई और ऐसा अक्सर बहुत सारे लोग करते हैं। जैसे मान लीजिए किसी का फेवरेट सलमान खान है तो काफ़ी सारे बॉयज़ गर्ल्स ऐसी होती हैं कि भाई उनके लिए आ, कोई पिक्चर, कोई पेंटिंग कुछ बना रहा है, कोई सॉन्ग क्रिएट कर रहा है, कुछ भी डेडिकेट करने के लिए करते हैं। लेकिन वहाँ पे एक चीज़ समझ आती है कि देखिए कोई भी एज ए क्रिएटर हो चाहे कोई भी सेलिब्रिटी हो, खुद से तो नहीं बोलने आया ना आपको कि आप मेरे लिए ऐसा करो, नहीं, ये आपके अंदर की भावना थी कि आपने उनके लिए कुछ किया। दूसरी बात ये कि अब ये जो है इतना करने के बाद जब इसकी कोई भी वीडियो, कोई भी शॉर्ट जो है जुबिन जी ने अपने कम्युनिटी में शेयर नहीं किया तो ये तिलमिला उठी। मतलब कि आपने पहले भी देखा था संदीप महेश्वरी सर के शो में गई थी गई थी उसके बाद काफ़ी सारे इसके हेटर्स हैं जो कि वहाँ जाके हेट कमेंट्स इसके लिए करके आए और उसके बारे में जब इसे पता लगा तो संदीप महेश्वरी सर को ही टारगेट करना स्टार्ट कर दिया इसने। इतनी सारी उनके ऊपर वीडियो बना दी कि आप कैसे हैं, अपने शो में बुलाते हो, एक बार भी अपना कमेंट सेक्शन चेक नहीं करते। अरे भाई वो क्या इतने वेले बैठे हैं क्या, ये बताओ। नहीं, संदीप महेश्वरी सर वेले बैठे इतने कि वो अपना यूट्यूब खोल के जो है चेक करेंगे कौन क्या कमेंट कर रहा है, मुझे कौन सा कमेंट रिमूव करना है कौन सा नहीं। और सेम ऐसे ही जुबिन के साथ है। जुबिन के तो मुझे लगता है कि वो कभी अपना यूट्यूब चैनल देखते ही नहीं होंगे, उनकी पीआर वगैरह ये सब लोग जो है हैंडल करते होंगे उनका चैनल। वहाँ जाके इतना सारा ये तमाशा करके आई है, मतलब जिसकी कोई हद ही नहीं है। कमेंट किया ना कि भाई आप तो इतने धार्मिक बनते हो, पूजा पाठ करके दिखाते रहते हो, भगवान जी धामों में जाने से क्या होगा जब दिल में सेवा भाव नहीं है आपके। इसने ये कमेंट उनको किया, मतलब अब ये बताएगी कि उनके मन में सेवा भाव है या नहीं है, या वो भगवानों के धाम पे क्यों जाते हैं। इवन इसका कहना तो ये भी है कि धामों में जाने से कुछ नहीं होता है। मतलब जो औरत खुद कभी आज तक इसने धूप बत्ती अपने घर में नहीं जलाई होगी, वो अगर कोई दूसरा इंसान अगर भगवान शिव जी की पूजा करता है या भगवान कृष्ण की पूजा करता है, उनके लिए अगर वो गीत वगैरह लिखते रहते हैं, सॉन्ग निकालते हैं, भजन निकालते हैं, उसको ये जो है स्पेशली भगवान के ऊपर टारगेट कर रही है। इसका हमेशा सा ये हमेशा से जो है ना एक मोटिव रहा है कि भाई कोई भी भगवान वगैरह की कोई बात करता है वहाँ पे जो है जाके इसको पहुँच के कुछ ना कुछ ऐसा क्रिएट करना है कि जिससे इसके ऊपर उंगलियां उठे। जाके 45 दिन का बच्चा, मैं 27 साल की थी, मेरे साथ ऐसे हुए और मैंने अकेली ने यहाँ तक सफ़र किया है, किसी ने मेरा साथ नहीं दिया। मतलब फैमिली वैमिली तो गई भाड़ में, ठीक है, जिन्होंने इसका साथ दिया और आज तक साथ देते आए। और वीडियो में भी यही बोलती है ये, अब जब वीडियो बनाती है ना उसमें आप कभी भी देखना यही बोलती है, कल भी वीडियो बनाई थी कि मेरा किसी ने साथ नहीं दिया, यहाँ तक का सफ़र मैं अपना बताती हूँ, मैंने कैसे किया कैसे नहीं किया। तो इसकी मम्मी का आप चैनल उठा के देख लेना, इसके पापा का चैनल उठा के देख लेना, जहाँ पे इसके मम्मी पापा जो है डांस कर रहे हैं, और शायद वो इसी की वीडियो थी जब इसके हंड्रेड के कंप्लीट हुए थे तो इसने घर में सेलिब्रेशन रखा था, तो इसके मम्मी पापा डांस कर रहे थे, ये वीडियो बना रही थी। अब इसके मम्मी पापा अगर डांस कर रहे थे तो क्या वो अपनी मर्जी से कर रहे थे? नहीं ना, कहीं ना कहीं वो भी चाहते होंगे कि मेरी बेटी आगे बढ़े, कोई नहीं इसकी वीडियो के लिए हम ऐसा कर देते हैं, चाहे वो जोकर ही क्यों ना लग रहे हो, इसको उस चीज़ से कोई मतलब नहीं है, इसको सिर्फ अपने व्यूज़ से मतलब था और इसने हर किसी को अपने व्यूज़ के लिए जो है यूज़ किया है, चाहे वो संदीप महेश्वरी हो, चाहे वो jubinnautiyal हो। और अब तो jubinnautiyal के वहाँ जाके जो इसने गंद फैलाया है ना, मतलब कोई भी क्रिएटर एज ए क्रिएटर जाके दूसरे क्रिएटर की पोस्ट पे जाके इस तरीके से नहीं लिखता जैसे इसने लिखा हुआ है। तो जुबिन जी को ये बात बोली है ना कि कम्युनिटी में आप शेयर नहीं करते, ये नहीं करते, तो इसी बात का मैं इसको जवाब देती हूँ। कल इसने एक लाइव की थी, उस लाइव में आपको पता है कि कोई भी बड़ा क्रिएटर एज ए हंड्रेड के इसके सब्सक्राइबर हैं तो वहाँ पे बहुत सारे छोटे क्रिएटर भी आते हैं कि प्लीज़ हमें प्रमोट कर दो, प्लीज़ हमारे चैनल का नाम ले दो, प्लीज़ आप हमारी वीडियोस को अपनी कम्युनिटी में शेयर कर दिया करो। तो इसने उनको पता क्या जवाब दिया, इसका कहना ये था कि देखिए मैं कम्युनिटी में ना कभी शेयर नहीं करती हूँ, और ना कम्युनिटी में ना शेयर ना करने का ना कारण एक ये है कि उससे ना चैनल डाउन जाता है। मतलब कितनी बड़ी झूठी है ये औरत। तो चलिए इसी की बात को बड़ा कर लेते हैं कि अगर चैनल डाउन जाता है तो भाई जुबिन जी भी जो है तेरी अपनी कम्युनिटी में क्यों शेयर करे तेरी वीडियो, उनका चैनल डाउन नहीं जाएगा क्या? जब तेरे दिमाग में ये चीज़ है कि किसी की भी वीडियो को कम्युनिटी में शेयर करने से चैनल डाउन चला जाता है, तो उनका तो चैनल इतना बड़ा है, हाई फाई चैनल है, तो भाई उनका चैनल क्यों तू डाउन करवाने पे तुली है, क्यों तू भाई उनकी जो है चैनल का बेड़ा गर्क करने पे तुली है? देखिए ये सब सारी बातें झूठ है कि कम्युनिटी में शेयर करने से चैनल डाउन जाता है। हमारा भी चैनल है, उससे एक्चुअली होता क्या है कि उसको बूस्ट मिलता है दूसरे इंसान को, बस और कुछ नहीं होता, सिर्फ बूस्ट मिलता है कि मेरे जो सब्सक्राइबर हैं अगर उनको वो चैनल पसंद आता है तो वहाँ पे जाके जो है वो वीडियो देखेंगे, और अगर कोई उस चीज़ से रिलेटेड, अ, अगर कोई इंटरेस्टेड होगा इंसान तो उसको सब्सक्राइब कर लेगा, सिर्फ इतना मोटिव रहता है और अदरवाइज ऐसा कुछ नहीं होता। लेकिन इसके दिमाग में जो है हमेशा झूठ, गंदगी यही सब भरी रहती है, तो इस वजह से लोगों को भी इतना पागल बनाती है ये अपनी लाइफ में। बात ये कि आपको पता है ना, कल इसने वीडियो बनाई थी कि मेरे लिए रिश्ता आया है, रिश्ता आया, तो ये इसने जो है कॉपी की है, दोबारा से कंटेंट चोरी किया है kanchan dhawan का।
जो कि इसने पहले भी किया था, लेकिन पहले इसने एक्सेप्ट नहीं किया था। पहले बहुत सारे लोगों ने बोला था, खुद कंचन ने बोला था कि मेरा जो है कंटेंट इसने कॉपी किया है, मैं मेरे पति से जो भी लड़ाई हुई थी सब कुछ सोशल मीडिया पे यहाँ पे था, तो इसने वही चीज़ देखी, शराबी नशेड़ी ये सब करके, लेकिन इसने उस टाइम पे साफ मना कर दिया था कि नहीं ये तो मेरा फिक्शनल कंटेंट है, मैंने किसी का कोई कंटेंट कॉपी नहीं किया। और इसने जो है उसे काफ़ी ज़्यादा हेट भी दिलवाई थी, सब लोगों को याद है। लेकिन आज इसने खुद अपनी वीडियो में ये चीज़ एक्सेप्ट कर ली है कि ये जो अब दोबारा से प्लॉट का रोना रो रही है कि मुझे प्लॉट लेना है, ये करना है, क्योंकि केडी ने ले लिया है एक्चुअली, इसको भी लगता है कि भाई मुझे भी लेना है। और इसने साफ अपने मुंह से बोला है कि अब देखिए बहुत सारे लोग आएंगे यहाँ पे कमेंट करने कि तुम तो उसका कंटेंट कॉपी कर रही हो ये, तो हाँ मैं बता देती हूँ कि अगर मुझे देखिए किसी का कंटेंट अगर अच्छा लगता है ना तो मैं ना उसको जो है अपने ऊपर जो है लेती हूँ, मैं ऐसा फिर बनाने की कोशिश करती हूँ, मैं भी कुछ मैं उससे सीखती हूँ। तो इसने देखिए साफ आज माना है कि हाँ मैं जो है कंटेंट कॉपी करती हूँ। दीदी जी ने जब पहले कंटेंट कॉपी किया था शराबी वाला, जो एक्टिंग ये कर रही थी फालू फालतू में, मतलब कैमरा वैमरा लगा के, तब इसने क्यों नहीं माना था कि हाँ मैंने तेरा कंटेंट कॉपी किया है, तब उसको क्यों हेट इसने दिलवाई थी। तो इस तरीके की ये लेडी है, कोई इंसान अगर नहीं जानता तो वो समझ जाए। और रही बात किसी को सपोर्ट करने की, तो ये कभी किसी को सपोर्ट नहीं करेगी, कभी भी नहीं करेगी, चाहे कोई कितना मर्जी छोटा क्रिएटर हो, चाहे कोई कितना ही इसकी मतलब कि चमचागिरी कर ले, अच्छे अच्छे कमेंट कर ले, कुछ भी मर्जी आप कर लो, लेकिन ये कभी भी आपको सपोर्ट नहीं करेगी। और आज सुबह की वीडियो में जो इसने ये बातें बोली, मतलब भाषण इतना लंबा चौड़ा ये भाषण देती रहती है कि देखिए अगर मैं अपना घर ही साफ करूंगी, घर को अच्छे से डेकोरेट करके रखूंगी तो मुझे अच्छे कमेंट्स आएंगे, मैं अपनी हेल्थ पे ध्यान दूंगी, मैं ये करूंगी। ये सिर्फ बोलती है, करती कुछ भी नहीं है, पूरा दिन इसका खाने में निकल जाता है। जो औरत अपने बच्चे को सुबह चावल उबाल के रख देती है, अपने मुंह से बोलती है कि मैं एक बार सुबह ही चावल उबाल लेती हूँ और बाहर से सब्जी ले आती हूँ, वही खाते रहते हैं हम लोग। बच्चे को रोटी तक ये औरत नहीं खिलाती है, वो क्या कंटेंट बनाएगी, वो क्या घर की सफाई करेगी? जिसको पता है कि ले दे के मेरे पास एक मेरा बच्चा ही है, मेरा सहारा, उसकी टेक केयर नहीं कर पाती है। जी को जो है ना ये वीडियो मैं मेंशन करूंगी कि भाई ऐसी ऐसी औरत जो है आपके वहाँ पे आके कमेंट कर रही है, आपके ऊपर सीधा सीधा ब्लेम कर रही है, और चाहे तो उनकी पीआर टीम इसके ऊपर जो है केस भी ठोक सकती है, जिस तरीके की ये ब्लेम कर रही है, भगवान को लेके जो ये बातें कर रही है वहाँ पे, मतलब किसी और की भक्ति पे सवाल उठाना सरासर, ये सरासर गलत है। आप लोगों का क्या कहना है इस झूठी के लिए, कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर कमेंट करें। और देखिए आज इसने अपने मुंह से ये एक्सेप्ट कर लिया है कि हाँ ये जो है कंटेंट चोर है, कंटेंट कॉपी करती है। तो आज के बाद अगर इसने कभी भी ये चीज़ से नकारा तो सभी लोग जो है इसको जाके सुनाएंगे। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें एंड बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। सो बाय, मैं मिलती हूँ आपसे एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय।